हेलो बच्चों, जय हिंद। Welcome to Bharatvarsh classes. प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा सात Jcert गणित पाठ्यपुस्तक में प्रश्नावली एक दशमलव चार के प्रश्नों को हल करेंगे। चलिए बच्चा प्रारंभ करते हैं। प्रश्न संख्या एक आप सभी के सामने है। प्रश्न ध्यान यहाँ पे है माइनस का अट्ठाईस भागा सात, यानी माइनस के अट्ठाईस की भागा सात से करेंगे तो क्या होगा। तो बच्चा यहाँ पे देखिए, इस प्रश्न में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको देखना है कि यहाँ पे इस माइनस चिन्ह के जोड़े बन रहे हैं। यदि इस माइनस चिन्ह के जोड़े बनेंगे तो आपका जो भागफल आएगा उसमें ऋणात्मक का चिन्ह नहीं होगा, यानी ये दो चिन्ह यहाँ पे मिल जाएगा दो ठो, तो वहाँ पे जो भागफल में आएगा वो संख्या धनात्मक की होगी। यहाँ पे एक ही माइनस का चिन्ह है, इधर माइनस नहीं लगा हुआ है, तो यहाँ पे जो संख्या आएगी इधर माइनस की आएगी। सात का पहाड़ा में अट्ठाईस कितने बार में आता है? सात का पहाड़ा में अट्ठाईस चार बार में आता है। अब मैंने अभी बताया कि माइनस का चिन्ह देखना है, यदि उसके जोड़े बनते हैं, जोड़े का अर्थ है कि दो आपको माइनस चिन्ह मिल जाए तब आप सीधा ही लिख दीजिएगा। यदि दो नहीं मिले तो आपको यहाँ पे जो संख्या आएगी उसमें भी माइनस लगाना पड़ेगा। यहाँ पे एक है तो यहाँ पे इसके आगे माइनस लगा देंगे, यानी सात यहाँ पे माइनस अट्ठाईस को सात से विभाजित करेंगे तो उत्तर आएगा माइनस का चार। बी प्रश्न दे रखा है पचास भागा माइनस पाँच। अब पाँच का पहाड़ा में पचास कितनी बारी में आता है? दस बार में। अब दूसरा हम लोग देखेंगे जो ऋणात्मक का चिन्ह है सिर्फ एक है, अर्थात इसके साथ ऋणात्मक का चिन्ह लगाएंगे। सी प्रश्न दे रखा है माइनस अट्ठाईस भागा माइन माइनस छप्पन भागा माइनस का आठ। ठीक है, सी प्रश्न है माइनस छप्पन भागा माइनस का आठ, तो ऋणात्मक का चिन्ह देखिए, यहाँ भी ऋणात्मक यहाँ भी ऋणात्मक, इसके जोड़े बन गए, अर्थात यहाँ पे जो संख्या आएगी सी प्रश्न में उसके साथ ऋणात्मक का चिन्ह नहीं होगा क्योंकि जोड़े यहीं पे बन गए। आठ का पहाड़ा में छप्पन सात बार में, तो यहाँ पे लिखेंगे सीधा सात, इसके साथ कोई भी ऋणात्मक का चिन्ह नहीं लगाएंगे। प्रश्न संख्या डी दे रखा है माइनस उनतीस भागा उनतीस, इसमें उनतीस का पहाड़ा में उनतीस एक बार में आता है और यहाँ ऋणात्मक का चिन्ह सिर्फ एक है, अर्थात यहाँ पे जो डी में एक आएगा वो ऋणात्मक का ही आएगा, माइनस एक। प्रश्न संख्या ई है पंद्रह भागा ब्रैकेट के अंदर माइनस चार जोड़ तीन, तो सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर वाली संख्याओं को हल करते हैं, बाहर वाली संख्या को ऐसे लिख देंगे पंद्रह भागा, अब अंदर हल करते हैं माइनस चार जोड़ प्लस यहाँ पे माइनस चार प्लस तीन, तो माइनस प्लस माइनस चार में से तीन घटाएंगे तो एक, इन दोनों में से चार बड़ा है, चार के आगे माइनस का चिन्ह, इसीलिए माइनस का एक आएगा। अब यहाँ पे माइनस, यहाँ पंद्रह को माइनस एक से विभाजित करेंगे तो एक का पहाड़ा में पंद्रह पंद्रह बार में आता है और यहाँ पे सिर्फ एक माइनस का चिन्ह है, इसके जोड़े नहीं बन रहे हैं। इधर भी रहता माइनस का चिन्ह तो जोड़े बन जाते हैं, सिर्फ एक है इसीलिए यहाँ पे एक और माइनस का चिन्ह लगा देंगे तो माइनस का पंद्रह हो गया। प्रश्न संख्या एफ दे रखा है ज़ीरो भागा माइनस ग्यारह, तो इसका उत्तर होगा ज़ीरो। प्रश्न संख्या जी दे रखा है माइनस इकतीस भागा माइनस तीस जोड़ माइनस एक, तो यहाँ पे होगा माइनस इकतीस, ब्रैकेट के अंदर हल कर लेते हैं माइनस तीस और प्लस माइनस माइनस एक, माइनस तीस और माइनस एक, तो माइनस और माइनस प्लस होगा, तीस और एक जोड़ोगे तो इकतीस, इन दोनों में से तीस बड़ा है, तीस के आगे माइनस का चिन्ह, इसीलिए जो इकतीस आएगा उसके आगे माइनस का भी चिन्ह होगा। अब माइनस इकतीस को माइनस इकतीस से विभाजित करोगे तो क्या होगा, एक बार में, और यहाँ पे इसके दोनों माइनस चिन्ह के जोड़े बन गए तो एक प्लस का आएगा। प्रश्न संख्या एच दे रखा है माइनस छः गुने पाँच भागा माइनस दो जोड़ एक। सबसे पहले ब्रैकेट के अंदर हल करते हैं तो छः पचे माइनस का तीस, माइनस क्यों लगा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक माइनस का चिन्ह है, यदि यहाँ पे भी माइनस रहता तो माइनस माइनस कट जाता, सीधा प्लस, सिर्फ एक माइनस का चिन्ह है इसीलिए माइनस का तीस आएगा। अब यहाँ पे भागा तो भागा लिखेंगे माइनस दो जोड़ एक, तो माइनस प्लस माइनस माइनस दो में एक घटाएंगे तो माइनस का एक बचेगा। अब यहाँ पे हमें भागा करना है तो यहाँ पे माइनस और माइनस इसके जोड़े बन गए, यहाँ पे जो संख्या आएगी वो प्लस की आएगी, एक का पहाड़ा में तीस, तीस बार में यह प्लस का ही होगा। प्रश्न संख्या आई दे रखा है जीरो भागा माइनस ग्यारह, तो इसका प्रश्न एफ और आई सेम है, इसका उत्तर होगा ज़ीरो। इस प्रकार से हमने प्रश्न संख्या एक को किया। आई का उत्तर ज़ीरो, एच का उत्तर तीस, जी का उत्तर एक, एफ का उत्तर शून्य, ई का उत्तर माइनस पंद्रह, डी का उत्तर माइनस एक, सी का उत्तर सात, बी का उत्तर माइनस दस और ए का उत्तर माइनस चार होगा। बताइए बच्चों, आप सभी को प्रश्न पहला प्रश्न में किसी प्रकार का डाउट हो, किसी प्रकार का डाउट होगा तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। करते हैं प्रश्न संख्या दो। दूसरा प्रश्न कहता है रिक्त स्थानों को भरिए। ए प्रश्न दे रखा है अट्ठारह भागा माइनस दो, तो इस प्रश्न में भी आपको देखना है माइनस चिन्ह के जोड़े। यदि जोड़ा बन रहेगा तो यहाँ पे जो भागफल में संख्या आएगी वह ऋणात्मक की नहीं धनात्मक की होगी, क्योंकि जोड़े बन जाएंगे। यदि यहाँ पे जोड़े नहीं बनेंगे इसके, यानी दो गो माइनस चिन्ह इधर नहीं होगा, तो यहाँ पे हमें माइनस का चिन्ह लगाना होगा।
दो का पहाड़ा में अठारह कितनी बारी में आता है? नौ बारी में। अब देखिए ऋणात्मक का चिन्ह, यहाँ था ऋणात्मक का चिन्ह, क्या इधर ऋणात्मक का चिन्ह है? नहीं है। क्या ऋणात्मक चिन्ह के एक जोड़े बने? नहीं बने, तो यहाँ पे हमें ऋणात्मक का चिन्ह लगाना होगा। यानी अठारह को माइनस दो से विभाजित करेंगे तो माइनस का नौ आएगा। क्लियर है आपको? चलिए प्रश्न संख्या बी को देखिए, माइनस इक्कीस और यहाँ पे है भागा, तो माइनस इक्कीस को किससे भागा करेंगे कि माइनस का तीन आए। सबसे पहले आपको देखना है चिन्ह, यहाँ पे माइनस का माइनस का इक्कीस है और बराबर के इधर माइनस का तीन है, यानी माइनस का इधर जोड़ा नहीं बना होगा तभी तो इधर माइनस लगाएं, अर्थात यहाँ पे जो संख्या होगी वो धनात्मक की होगी। अब यहाँ पे कौन सी संख्या होगी, आप लोग यहाँ से देखिए, तीन का पहाड़ा में इक्कीस कितनी बारी में आता है? सात बार में, सात लिख देंगे, यह धनात्मक का होगा। प्रश्न संख्या सी दे रखा है माइनस दो सौ तीन भागा खाली स्थान बराबर का एक। पहले चिन्ह को देखिए, यहाँ पे बराबर के इधर प्लस का है, यह संख्या धनात्मक है और यहाँ पे ऋणात्मक का चिन्ह है, तो इधर क्या हुआ होगा, यहाँ पे जो संख्या होगी उसके साथ ऋणात्मक का चिन्ह लगा होगा, तभी इसका इधर जोड़े बन गए, इधर प्लस की संख्या आएगी। अब यहाँ पे एक का पहाड़ा में दो सौ तीन, दो सौ तीन बार में यहाँ दो सौ तीन होगा, वो भी प्लस का ही होगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस का होगा दो सौ तीन, क्योंकि माइनस और माइनस यहाँ पे प्लस हो गए। प्रश्न संख्या डी दे रखा है बच्चा, यहाँ पे माइनस दो सौ बाईस, यहाँ पे डी दे रखा है दो सौ बाईस भागा दो सौ बाईस, यानी दो सौ बाईस को किससे विभाजित करेंगे कि दो सौ बाईस आ जाए, एक से। यहाँ पे हमें कोई भी ऋणात्मक का चिन्ह नहीं लगाना पड़ा। प्रश्न संख्या ई दे रखा है, यहाँ पे पचहत्तर प्लस का और इधर है माइनस का, तो माइनस का एक, यहाँ पे जो संख्या होगी उसके साथ माइनस लगी होगी, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस हो गया, तो यहाँ पे माइनस का पचहत्तर होगा, माइनस और माइनस प्लस हो गया, एक का पहाड़ा में पचहत्तर, पचहत्तर बार में। यहाँ पे शून्य को निन्यानवे से, तो यहाँ पे शून्य आएगा, अड़तालीस और इधर है चार, यहाँ पे माइनस का अड़तालीस है और इधर है चार, वो भी प्लस का, तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे जो संख्या होगी उसके साथ माइनस लगी होगी, तभी तो माइनस माइनस प्लस हो गया। अब यहाँ पे कौन सी संख्या होगी, तो आप लोग अड़तालीस को चार से विभाजित कीजिए, आएगा बारह, यहाँ पे माइनस का बारह होगा, तो यहाँ पे माइनस और माइनस प्लस हो गया, बारह का पहाड़ा में अड़तालीस, चार बार में प्लस का चार आ गया।
अब यहाँ पे है छः और इधर जो बराबर के इधर आई है संख्या वो माइनस की पाँच है, तो छः इधर है प्लस का, अर्थात यहाँ पे जो संख्या होगी वो ऋणात्मक की होगी और उसके जोड़े नहीं बने क्योंकि यह तो प्लस का है, तो माइनस का इधर पाँच आया। अब यहाँ पे कौन सी संख्या होगी, इसकी गुना कर लेते हैं, छः पचे तीस, तीस होगा वो भी माइनस का होगा, ठीक है, माइनस तीस। छः का पहाड़ा में तीस पाँच बार में, और यहाँ पे माइनस के जोड़े नहीं बने इसीलिए माइनस लगाए, माइनस का पाँच हो गया। यहाँ पे है माइनस का सतासी और बराबर के इधर है प्लस का एक, तो यहाँ पे जो संख्या होगी उसके साथ माइनस लगी होगी, तभी तो माइनस माइनस प्लस हो गए और यहाँ पे प्लस का एक आया। अब कौन सी संख्या होगी, यहाँ पे होगी सतासी, माइनस का सतासी, माइनस का सतासी, माइनस का सतासी, माइनस से माइनस कट गया, सतासी एकम सतासी, एक आ गया। अब यहाँ पे देखिए जे में आठ दिया चौबीस और छः दूनी बारह, चौबीस माइनस बारह, तो यहाँ पे माइनस बारह है, यहाँ पे प्लस का चौबीस है। इधर जो संख्या होगी वो ऋणात्मक की होगी क्योंकि यहाँ माइनस बारह है प्लस चौबीस है, माइनस के यहाँ पे जोड़े नहीं बने। अब बारह का पहाड़ा में चौबीस दो बार में, तो यहाँ पे माइनस दो होगा। प्रश्न संख्या बी को मैं सुधार देता हूँ, यहाँ पे माइनस का चिन्ह नहीं होगा। मैंने ये बात आपको बताई भी थी, आपको ध्यान होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हम लोग ध्यान से देखें तो यह माइनस का इक्यासी है, माइनस का इक्कीस है और सात का पहाड़ा में इक्कीस आता है तीन बार में, बिल्कुल सही है। यहाँ पे माइनस है का चिन्ह है और यहाँ पे माइनस का चिन्ह, यानी माइनस का एक ही संख्या है तभी तो माइनस आए। यदि जोड़े भी बना देंगे तो यहाँ सीधा प्लस का तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ सात होगा, इसके साथ माइनस का चिन्ह नहीं लगाइएगा। ऐसे आपको ध्यान रख लेना है बच्चा। आशा करता हूँ कि आपने इस प्रश्न को नोट किया होगा, आपको ये प्रश्न समझ में आया होगा। प्रश्न संख्या तीन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है और कौन असत्य है। मैं इसका कारण भी बताऊंगा कि यह कथन सत्य है तो सत्य क्यों है और यदि असत्य है तो असत्य क्यों है। पहला प्रश्न दे रखा है माइनस दस भागा शून्य बराबर शून्य, तो यह कथन असत्य है। अब असत्य क्यों है, हम इसकी पुष्टि करते हैं। प्रश्न क्या है, माइनस दस भागा माइनस दस भागा शून्य। क्या आप इसका अर्थ समझते हो? इस बट्टे का अर्थ ऊपर वाले को बोलते हैं अंश और नीचे वाले को बोलते हैं हर। हमने कई बार इस चीज़ को समझा है। अब अंश और हर हमने समझ लिया। इसका अर्थ क्या है, यानी शून्य का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि माइनस का दस आ जाए।
शून्य का पहाड़ा कितना बार पढ़ें माइनस दस आ जाए। जैसे मैं कोई भी आपके सामने भाग का यहाँ पे एग्जाम्पल लूँ, जैसे मैं यहाँ पे लेता हूँ छः भागा तीन, तो आप क्या करते हो कि छः यहाँ पे तीन का पहाड़ा देखते हो कि तीन का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि छः आ जाए, तो दो बार में तीन दूनी छः, आप सीधा भाग पर लिख देते हो दो। तो प्रश्न यहाँ पे आपसे है बच्चा कि हम शून्य का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि माइनस का दस आ जाए। क्या ऐसा संभव है कि हम शून्य का पहाड़ा यहाँ पे आ, किस पढ़ें कि माइनस दस आ जाए? नहीं, माइनस दस कभी नहीं आएगा, क्योंकि आप इसे जब भी विभाजित करोगे तो यह अपरि अपरिभाषित होगा। अपरिभाषित क्या होगा? हाँ, अपरिभाषित होगा, क्योंकि हम लोग इसे परिभाषित नहीं कर सकते हैं। ज़ीरो का पहाड़ा में माइनस दस कभी नहीं आएगा, तो इसीलिए यह कथन असत्य है। दूसरा कथन कहता है ज़ीरो भागा माइनस आठ, क्या माइनस यहाँ पे ज़ीरो भागा माइनस आठ, इसे भी देख लेते हैं। ज़ीरो ऊपर में चला गया बर और माइनस आठ नीचे में। अब यहाँ पे क्या है कि माइनस आठ का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि ज़ीरो आ जाए, क्या इसे हम लोग हल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आठ को हम लोग ज़ीरो से गुना कर दीजिए, क्या आएगा? ज़ीरो आएगा, ऊपर का अंक आ गया, तो यह कथन सत्य है। दूसरा कथन में लिखेंगे हम लोग सत्य। तीसरा कथन कहता है शून्य भागा शून्य, शून्य को शून्य से विभाजित करेंगे तो शून्य आएगा, ये कथन भी असत्य है। तीसरा कथन भी लिखिएगा असत्य। चौथा कथन यहाँ कहता है, सॉरी चौथा प्रश्न कहता है माइनस पच्चीस भागा माइनस एक बराबर पच्चीस, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ भी माइनस, माइनस के जोड़े बन गए, प्लस का इधर आया, बिल्कुल सही। एक का पहाड़ा में पच्चीस, पच्चीस बार में, बिल्कुल सही है। ये जो डी है वो सत्य है। ई प्रश्न दे रखा है माइनस सत्रह भागा एक, तो एक यहाँ पे माइनस के जोड़े बने नहीं बने, यहाँ पर एक है प्लस का और एक है माइनस का, जोड़े नहीं बने, इधर माइनस की संख्या आएगी, माइनस लगा हुआ है, बिल्कुल सही। एक का पहाड़ा में सत्रह, सत्रह बार में, बिल्कुल सही है। ये वाला एफ देखते हैं, यानी छः तीन का पहाड़ा में छः दो बार में, बिल्कुल सही, बराबर छः का पहाड़ा में नहीं, ये तो गलत है, ये गलत है क्योंकि भागा में ये चीज़ सी नहीं होता है, तो लिखेंगे असत्य। तो इस प्रकार से हमने सत्य असत्य को कर लिया बच्चा। अब करते हैं प्रश्न संख्या चार। चौथा प्रश्न कहता है सत्यापित कीजिए, यदि a बराबर तीन, b बराबर माइनस दो और c बराबर हो तो a भागा b प्लस सी बराबर नहीं है a भागा b प्लस a भागा c के। चलिए इसे प्रूव करते हैं। A का मान तीन है, b का मान माइनस दो और c का मान चार है। तो सीधा हम लोग मान रखते हैं प्रश्न संख्या ए के लिए a का भाग है माइनस तीन, यहाँ पे a का मान है तीन, b का मान है माइनस दो रखते हैं, c का मान है यहाँ पे चार, इस प्रकार रखते हैं।
अब इधर देखते हैं बराबर नहीं है तो इसके बाद है ए, ए का मान है माइन यहाँ पे तीन भागा बी का मान है माइनस दो प्लस अब ए का मान है तीन और बी का मान है यहाँ पे ए का मान है तीन और सी का मान है चार। इस प्रकार से हमने मान को रख लिया। अब चलिए इसे हल करते हैं। इधर तीन का तीन लिखेंगे, भागा है तो भागा, माइनस दो और प्लस चार, माइनस प्लस माइनस, चार में से दो घटाएंगे तो दो, प्लस का दो आ गया। अब इधर है आ, इसे लिख देंगे तीन भागा माइनस दो प्लस तीन भागा चार बराबर नहीं है, इसे हम लोग को लिख देना है। अब इसे हम लोग एक बट्टे के रूप में लिख लेते हैं तो और आसानी हो जाएगी। जैसे हम लोग तीन भागा दो को क्या तीन बट्टे दो लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। अब इधर लिखेंगे तीन बट तीन भागा माइनस दो, तीन बट्टे माइनस दो लिख दीजिए, प्लस तीन बट्टे चार, ऐसे हमने बट्टे में लिख लिया। क्योंकि बट्टे वाली संख्या को आसान करना, इसे हल करना अच्छा होता है, इसे हम लोग आराम से कर लेंगे। तीन बट्टा दो का तीन बट्टा दो लिखिए, इसे तीन बट्टे चार को पहले लिखिए और माइनस इधर लगा दीजिए, तीन बट्टे चार माइनस तीन बट्टे दो। हमने क्या किया कि इसे आगे लिख लिया। अब इसे हल कर लेते हैं, तीन बट्टे दो का तीन बट्टे दो इधर हो जाएगा, यहाँ पे तीन बट्टे चार में से तीन बट्टे दो घटा देना है। एलसीएम ले लेते हैं पहले, चार और दो का एलसीएम चार आएगा, चार का पहाड़ा में चार एक बार में एक को तीन से गुना करेंगे तो तीन, दो का पहाड़ा में चार दो बार में दो को तीन से गुना करेंगे तो छः, तीन बट्टे दो का तीन बट्टे दो यहाँ लिखेंगे, बराबर का बराबर। अब तीन में से छः घटाएंगे तो माइनस तीन बट्टे चार, क्या माइनस यहाँ पे माइनस तीन बट्टे चार तीन बट्टे दो बराबर हैं? नहीं है। और यही चीज़ हमें प्रूव करना था कि ये दोनों बराबर नहीं है। जब यहाँ पे बराबर नहीं हो तो ऊपर में कहीं भी बराबर नहीं होगा, सब वहाँ पे काट दीजिए और अंतिम में लिख दीजिए सत्यापित। इस प्रकार से हमने प्रश्न को बनाया। तो इसमें दो प्रश्न है, प्रश्न संख्या दो सेम इसी प्रकार से है, आपको यह प्रश्न खुद से करना है। आशा करता हूं कि आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, भारतवर्ष Classes पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार की नई वीडियो की नई सूचना के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिएगा। Thank you बच्चों।